ब्रोकरेज फर्म एंटीक ब्रोकिंग कहा है कि इसके प्रति शेयर की कीमत प्राइस 1600 रुपये की अनुमान है, जो पिछले 20 जुलाई 2023 को प्रति शेयर की बाजार कीमत 1424 रुपये पर था। इंडसइंड बैंक के इन शेयरों में निवेश करने वालों को प्रति शेयर 12 फीसदी का मुनाफा मिलने का संभावना है। इसी तरह ब्रोकरेज फर्म अनानड्रथी ने ड्रीम फोक्स सर्विसेज के स्टॉक पर निवेशकों को निवेश करने की सलाह दिया है। इसका प्रति शेयर 855 रुपये का टारगेट लगाया है। 20 जुलाई 2023 को ड्रीम फोक्स सर्विसेज की प्रति शेयर की बाजार कीमत छह सौ छियानवे रुपये रहा। इस प्रकार इन शेयरों को यदि आप खरीदते हैं तो आप प्रति शेयर तेईस फीसदी का इजाफा देखा जा सकता है, जो खरीदारों के लिए दमदार फायदा होगा। ब्रोकरेज फर्म अनानड्रथी ने इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट के स्टॉक को खरीदने को कहा है, सलाह दिया है। इसका प्रति शेयर 155 का अनुमान है। यह शेयर 20 जुलाई 2023 को प्रति शेयर की कीमत निन्यानवे रहा था। इस तरह इलेक्ट्रॉनिक्स मार्ट के स्टॉक को खरीदने वालों शेयरधारक को सत्तावन फीसदी तक का मुनाफा कमाने का मिल रहा है। नुवमा ब्रोकरेज फर्म ने पॉलीकैब इंडिया के स्टॉक पर निवेश करने की सलाह दिया है। पॉलीकैब इंडिया के स्टॉक को खरीदने को कहा है। पॉलीकैब इंडिया की प्रति शेयर की भाव 5175 का टारगेट किया है। यह शेयर चार हज़ार सात सौ अस्सी रुपये प्रति शेयर की कीमत पर पिछले 20 जुलाई 2023 बिका। इस तरह पॉलीकैब इंडिया शेयर को खरीदने वालों को 9 फीसदी तक का रिटर्न कमाने की संभावना है। ब्रोकरेज फर्म नुवमा ने गोदरेज कंज्यूमर के स्टॉक पर पैसा लगाने को कहा है। गोदरेज कंज्यूमर के स्टॉक की कीमत 1315 प्रति शेयर टारगेट तय किया है। यह शेयर 20 जुलाई 2023 को एक हज़ार इकसठ रुपये की कीमत पर प्रति शेयर बाजार में बिक था। इस प्रकार गोदरेज कंज्यूमर के स्टॉक में निवेश करने वाले को 24 प्रतिशत की प्रति शेयर फायदा निवेशक उठा सकते हैं। इस तरह इन शेयरों में यदि निवेश करते हैं तो अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना है। D E S C L A I M E R दोस्तों, Equity News आपको केवल शेयर बाजार अर्थात किसी कंपनी के बारे में जानकारी देता है। यहाँ किसी भी प्रकार का निवेश करने का सलाह नहीं दिया गया है। हम सेबी द्वारा रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं है। हमारा काम सिर्फ जानकारी देना है, निवेश करने की सलाह हम नहीं देते। इसलिए आप निवेश करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें और खुद के रिस्क में ही निवेश करें।